वैद संपतिया है उन पर भारती जनता पार्टी का बुल्डोजर और कारवाई कानूनन रूप से चलेगी जुगी जी भी ये कह गेते कि चुनाओं के दोरान की आप जीतेंगे तो पूरे एक स्टार की तरह चमकेंगे राइस्तान में उनका कहना का आर्थ था कि तिजारा एक सितारे की तरह चमकेंगा एक सवाल और कि क्या राइस्तान में बुल्डोजर कारवाई अब खुले आम चलेगी आरे नेता माने प्रधार मंत्री जी के उनके नाम पर इतनी बड़ी जीत हुई है आज हम सब लोग सत्र के दोरान उनके आगमन पर उनको बधाई भी देंगे और इसी भाव से हम दिल्ली पहुँचे है योगी आदितिनाद आपके पूरे चुनाओं पचार में जम कर आए थे और क्या लगता है कि जो सांसा सीट थी अलवर की उसके बाद तीजारा सीट को जीतने के लिए कहीं चुनाओं मैं आपको चुनोती नजर आ रही थी नहीं ऐसा कुछ नहीं था योगी आदितनाजी और पार्टी के सभी बड़े हमारे सिशने तो तुने सभी जगे परचार किया है योगी जी एक बार अलग से ओर आये थे तीजारा में इतना अलग है और थोड़ा सा एक विक्तिगत परिवारी कृष्टा है हमारा सादू संत तो उस बाव से भी बाकी तिजारा का चुनाओ हमने पहले से दिन से आश्वस्تिक जीतेंगे और पुनरूप से विष्वास था जनता में भी confidence था और बहुत अच्छे से चुनाव को जनता ने हमारे तिजारा के लोगों ने मिलके जीता है, हमारे कारेकरताओं की मेहनत ने जीता है और हमें सेवा का आउशर दिया है पबाजी राजनेती गलियारे में अब खबर यह आ गई है कि मुख्य मंतरी की दाविदारी के लिए सबसे पहले आपका नादाओं की मागदसन में ही हमारी पार्टी कारे करती है और उनी के पच्चिनों पर हमारा एक एक कारेकरता आगे भढ़ता है योगी जी भी यह कह गये थे कि चुनाओं के दौरान की आप जीतेंगे तो पूरे एक सटार की तरह चुमकेंगे राजस्ता में उसका क्या महारा उनका कहना का आर्थ था कि दिजारा एक सितारे की तरह चंकेगा एक सवाल और कि क्या राजिस्तान में बुल्डोजर कारवाई अब खुले आम चलेगी? खुले आम का क्या मतलब है? जो लोग बरस्टाचारी हैं, जिन लोगों ने अवैद रूप से संपतियां खड़ी की हैं, अवैद संपतियां हैं, उन पर भारती जनता पार्टी का बुल्डोजर और कारवाई कानूनन रूप से चलेगी?